नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अमोल केड़कर है और मैं आज आपको चाइड्ड साइक्याट्री के बारे में कुछ इन्फोर्मेशन और जानकर देने वाला हूँ अपने को पहले सी ऐसा लगते आ रहा है सभी लोगों को कि बच्चों को मानसिक बीमारिया नहीं होती पर जैसे ऐसे इन्फोर्मेशन बढ़ती गई, जैसे ऐसे पैरेंट्स, मतलब पालक अवेर होते गई वैसे हमको ध्यान में आने लगा कि बच्चों को भी मानसिक बीमारिया होती है लेकिन प्रब्लेम यह है कि हम उसकी तरफ इग्नोर करते हैं, उसकी तरफ दुरलक्ष करते हैं जैसे ऐसे टेक्नोरजी बढ़ रही है, कॉंपिटिशन बढ़ रही है, स्परधा बढ़ रही है वैसे वैसे बच्चों की मानसिक बीमारिया की जो लेवल है और जो सीरियसने से वो भी तिरे दिरे बढ़ रहा है बहुत सारी psychiatric बिमारिया बच्चों में होती है उदान आरता है, depression जैसे उदास रहना अकेरा के लिए रहना आत्मत्या के विचार आना कोई चीज में मन नहीं लगना पढ़ाई में मन नहीं लगना ऐसे लक्षन हम देख सकते हैं उसी के साथ साथ anxiety भी बहुत सारे बच्चों को होती है जैसे चिंता करना जान घबराना दिल नहीं लगना एक जगवे बैट नहीं पाना ऐसे बिमारिया बच्चों को हो सकते उसी के साथ साथ बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जिसमें जो बच्चे पढ़ाई में ध्यान नहीं दे पाते मतलब वो बाकिस सभी चीजों में होश्यार होते हैं लेकिन जब वो पढ़ाई करने बैट थे तो उसका दिल पढ़ाई में नहीं लगता तो ऐसे बच्चों को ये देखना जरूरी है कि उनको learning disability है या ADHD है कोई व्यक्ति को है तो ये देखना जरूरी है कि वो बच्चा जो है उसको वो होशार तो होता है intelligent होता है लेकिन वो बात को समझ नहीं पाता वो पेपर में वराबर लिख नहीं पाता वो पढ़ नहीं पाता और ऐसे बच्चों को पढ़ाई अकसर बहुत difficult जाती है कठिन जाती है तो ऐसे बच्चों का अगर हमने diagnosis किया तो उनको परिक्षा में अलगलत प्रकारा की concession मिल सकते है जो दूसरा problem है वो है ADHD मतलब attention deficit hyperactivity disorder इसमें बच्चों का पढ़ाई में ध्यान दे लगता और वो hyperactive मतलब अती चंचल होते है एक जगावे बैट नहीं पाते इदर दर घूंगते रहते हर चीज में अपनी बात उनको बतानी पड़ती है ऐसे बच्चे होते ऐसे बच्चों को अगर डाट के प्यार से भी बताया तो भी ये बच्चे सुधरती नहीं ऐसे बच्चों के parents का counselling करना और उसी के साथ-साथ उनको methylphenidate नाम का एक drug है medicine है वो उनको देना उसके वज़े से उनकी जो attention deficit hyperactive disorder है वो control में आ सकते बहुत सारे बच्चे जो है वो intellectually borderline होते मतलब उनकी जो बुद्धी है वो इतनी develop नहीं हो पाती ऐसे बच्चों को बहुत सारा मार मिलता है, पिटाई होती है उनको force होता है pressure होता है लेकिन ऐसे बच्चों के pressure डालके या पिटाई करके उनको फाइदा नहीं होता ऐसे बच्चों में उनका IQ मतलब उनकी जो बुद्धी क्षमता है वो निकालना बहुत ही जरूरी है और उससे हमको ये मालूम बढ़ता है कि वो बच्चों की ख्षमता कितनी है और उससे सबसे हम वो बच्चे की ट्रेइनिंग देकर उसको हम पढ़ा लिखा सकते है बहुत सारे बच्चों में behavior problems भी होते है behavior problems मतलब माबाब की नव सुनना जित करना, फेकफा करना, मारा पिटी करना बहन बाई के साथ जगडा करना रात बढ़ घूमते रहना या addictions करना, नशा करना जिसे शराब पीना, सिगरेट पीना किसी को भी पकड़ के मारना ऐसे बहुत सारे addictions और behavioral problems भी होते है इसी के साथ-साथ हमको nocturnal aneurysis मतलब बेड में, नीन में पेशाप करना, ऐसे बहुत सारे बच्चों को problems होती है इसमें भी बच्चों की counseling करना और साथ में दवाई देना बहुत ही important है Child psychiatrist में सबसे important है कि बच्चों की counseling करना और उससे भी important है कि parents की counseling करना होता क्या है कि parents की बहुत ज़्यादा pressure के कारण और बहुत ज़्यादा strictness के कारण बच्चे डर जाते हैं और वो बराबर perform नहीं कर बाते हैं इसलिए parents की counseling करना उनको हर चीज का महत्व बता बहुत ही important है हम हमारे hospital में बच्चों के अलग-अलग test करते हैं जैसे child analysis test IQ test emotional potion test उसी के साथ में हम बच्चों की जो बहुतिक शमता है और aptitude test है वो भी ढूंटे है उससे हमको ये मालूम पड़ता है कि बच्चों के actually skill कहा है उनका लक्ष क्या है उनको पसंद क्या है और फिर उस सबसे हम उनको training देकर उनको एक अच्छा व्यक्ति बढ़ने में मदब करते हैं तो इस प्रकार खुल मेरा कर summary जो है वो ये है कि child psychiatry आजकल बढ़ता हुआ बढ़ती हुई बीमारी है और इसमें बच्चों के counseling से जादा parents की counseling करना important है अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे website पे जाए हमारे website है उसे के साथ में YouTube में जाकर ये वीडियो को सब्सक्राइब करिए साथ में Facebook में मेरे पेज को like करिए और मैं जल्द ही अगले वीडियो भी upload करूबा, thank you